Exercise 1E question number 5। The product of two rational numbers is minus sixteen upon nine. If one of the numbers is minus four upon three, find the other. Other number आपको फाइंड करना, क्या करना find other number. One number कितना गिवन है, माइनस फोर अपान थ्री, माने वन नंबर जो गिवन है और जो अदर नंबर हमको फाइंड करना है उन दोनों का मल्टीप्लाई जो दिया है, उनका दोनों का प्रोडक्ट जो दिया है वो माइनस सिक्सटीन अपान नाइन है। तो अदर नंबर आपको फाइंड लेट करना पड़ेगा। तो सोल्यूशन में हो जाएगा let the other number be, other number be x, x आपने लेट कर लिया, let the other number be x. अब जो वन नंबर, वन नंबर हमारा कितना मल्टीप्लाई जो उसका मल्टीप्लाई करने पर, टू नंबर्स का मल्टीप्लाई करने पर उसका कितना आता है प्रोडक्ट, कितना आता है माइनस सिक्सटीन अपान नाइन आता है। तो उसमें वन नंबर कितना माइनस फोर अपान थ्री, तो minus four upon three one number हो गया और अदर नंबर लेट किया आपने एक्स, तो इंटू एक्स, इन दोनों का मल्टीप्लाई जो करने पर आएगा कितना आएगा माइनस सिक्सटीन अपान नाइन। तो ये एक इक्वेशन बन गई। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करके x की वैल्यू फाइंड करना है। तो देखिए x इक्वल टू इसको हम ट्रांसपोज करेंगे माइनस फोर अपान थ्री को, तो x के साथ मल्टीप्लाई में माइनस फोर अपान थ्री, तो चूंकि Rational Number के रूप में है तो इसको हम जब ले जाएंगे तो minus sixteen upon nine right side में है और ट्रांसपोज हम किसको करने जा रहे हैं माइनस फोर अपान थ्री को ट्रांसपोज करने जा रहे हैं। तो ये इसके साथ x के साथ इंटू में तो उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो हम डिवाइड लगा के लिख सकते हैं divide minus four upon three, इसको लेगा किस में हो जाएगा वो डिवाइड में हो जाएगा, divide minus four upon three. अब इसको आगे सॉल्व करते हैं तो x equal to divide sign को जब सॉल्व करना है तो अगर वो Rational Number के रूप में है तो Rational Number के रूप में है तो हम क्या करते हैं कि जब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर इस तरह से लिखा हुआ है तो डिवाइड साइन को मल्टीप्लाई में चेंज करके फिर सॉल्व करते हैं। तो ये माइनस सिक्सटीन अपान नाइन और इसको इंटू में चेंज करेंगे तो ये क्या बन जाएगा इसका रेसिप्रोकल, जिसका माइनस फोर अपान थ्री का रेसिप्रोकल कितना हो जाएगा minus three upon four, minus का है तो माइनस ही रहेगा, और फोर अपान थ्री का रेसिप्रोकल कितना होगा थ्री अपान फोर, तो माइनस थ्री अपान फोर हो गया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखें कोई कैंसिल हो रहा है क्या इससे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से, तो थ्री और नाइन थ्री से की टेबल में आते हैं तो थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, और फोर और सिक्सटीन ये फोर की टेबल में आएगा तो फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, तो x इक्वल टू इसमें क्या बचा आपका फर्स्ट फ्रैक्शन में minus four upon three into ये बचा माइनस वन अपान वन। अब इसको देखो आगे मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं तो x equal to minus minus का मल्टीप्लाई प्लस हो जाएगा, फोर और वन का मल्टीप्लाई फोर वन जा फोर अपान थ्री वन जा थ्री, तो फोर अपान थ्री, तो ये x की वैल्यू आ गई। x हमने क्या माना था अदर नंबर, तो आंसर में हो जाएगा other number is, other Number is four upon three, four upon three.